आमतौर पर कहा जाता है कि राजनीति में तस्वीर बदलते देर नहीं लगती है। उपचुनाव के नतीजे इस बात की गवाही देते हैं, जिस बंगाल में BJP सत्ता का दरवाजा पार करने की कोशिश करती दिखती है, वहां हुए उपचुनाव में BJP सभी चार सीट हार गई। इनमें से तीन सीट वो है जहां दो हज़ार इक्कीस के विधानसभा चुनाव में BJP को जीत हासिल हुई थी। अब अगर इन नतीजों को पैमाना माना जाए तो माना जा सकता है कि पश्चिम बंगाल में BJP की जमीन सिमट रही है, क्योंकि एक तथ्य यह भी है कि दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में BJP को अठारह सीटें मिली, जबकि इस बार BJP बारह सीटों पर सिमट कर रह गई। और अब उपचुनाव में झटका। वैसे उपचुनाव में दक्षिण से आया संदेश भी भगवा ब्रिगेड की परेशानी बढ़ाने वाला है।
ये रंगों का त्योहार नहीं, जीत का रंग है जो TMC कार्यकर्ताओं के सिर चढ़कर बोल रहा है। आम चुनाव में तीस सीटों पर विजय ध्वज लहराने वाली TMC के लिए उपचुनाव की जीत और उत्साहित करने वाली है, क्योंकि इस बार जीत का स्वाद क्लीन स्वीप वाला है।
पश्चिम बंगाल की राजनीति में TMC से आगे निकलने का ख्वाब देख रही भारतीय जनता पार्टी के लिए उपचुनाव के नतीजे बड़ा झटका देने वाले हैं, क्योंकि BJP न सिर्फ चुनाव में हारी है बल्कि BJP को वहां भी हार का सामना करना पड़ा है जहां पर दो हज़ार इक्कीस के विधानसभा चुनावों में BJP को जीत मिली थी।
पश्चिम बंगाल की कुल चार विधानसभा सीटों पर उपचुनाव के लिए दस जुलाई को वोटिंग हुई थी। इन सभी सीटों पर TMC ने विजय ध्वज लहरा दिया है। रानाघाट विधानसभा सीट पर दो हज़ार इक्कीस में BJP को जीत मिली थी, लेकिन उपचुनाव में उसे हार का सामना करना पड़ा। यहां से TMC के मुकुटमणि ने जीत दर्ज की। उनतालीस हजार अड़तालीस वोट से BJP के मनोज कुमार को हराया। रायगंज विधानसभा सीट पर दो हज़ार इक्कीस में TMC ने जीत दर्ज की थी। उपचुनाव में भी ये सीट TMC के पास बरकरार है। यहां TMC उम्मीदवार कृष्णा कल्याणी ने BJP के मानस घोष को पचास हजार वोट से हरा दिया। बागदा सीट पर दो हज़ार इक्कीस में BJP को जीत मिली थी, लेकिन उपचुनाव में ये सीट BJP के हाथ से निकल गई। यहां TMC की ममता बाला ठाकुर ने जीत हासिल की है। चौथी सीट मनिकतला भी दो हज़ार इक्कीस में BJP ने ही जीती थी, पर उपचुनाव में TMC ने यहां जीत का झंडा लहरा दिया। यहां से TMC की सुप्ति पांडे विधायक चुनी गई।
इन नतीजों से जाहिर है कि पश्चिम बंगाल की राजनीति में Mamata का मैजिक बरकरार है, जबकि BJP के लिए ये संदेश भी छिपा है कि उसे अपनी रणनीति में बदलाव करना होगा। इधर उपचुनाव के नतीजों के बहाने TMC ने संदेश देना शुरू कर दिया है कि दिल्ली में एनडीए सरकार का सिंहासन अब डोल रहा है।
लोकसभा अलग पर्सपेक्टिव है और कुछ लोग जो भाजपा को वोट दिए थे उनको ये एहसास हो गया है कि वो वोट वेस्ट नहीं करेंगे। दिल्ली में कम कम हो गया है भाजपा, तो ये तो मिलना ही था। ये लोकसभा अलग पर्सपेक्टिव है और कुछ लोग जो भाजपा को वोट दिए थे उनको ये एहसास हो गया है कि वो वोट वेस्ट नहीं करेंगे। खेल शुरू हो गया।
TMC की ओर से दिए जा रहे इस संदेश के पीछे की एक वजह यह भी है कि देश भर के सात राज्यों की तेरह विधानसभा सीटों पर हुए उपचुनाव के नतीजे BJP और उसके सहयोगियों के लिए अच्छे नहीं रहे हैं। पश्चिम बंगाल की चार सीटों के साथ बिहार की एक विधानसभा सीट रुपौली के लिए भी उपचुनाव हुआ था। यहां के नतीजे ने भी BJP के नेतृत्व वाले एनडीए को झटका दे दिया है। रुपौली सीट पर निर्दलीय उम्मीदवार शंकर सिंह ने जीत हासिल की। जेडीयू के कलाधर मंडल दूसरे स्थान पर रहे, जबकि आरजेडी या कहिए कि इंडिया गठबंधन की उम्मीदवार बीमा भारती तीसरे नंबर पर रही। एक तरह से रुपौली विधानसभा क्षेत्र की जनता ने एनडीए और इंडिया दोनों ही गठबंधनों को खारिज कर दिया। इसकी एक वजह दो हज़ार इक्कीस में रुपौली से विधायक चुनी गई बीमा भारती का पार्टी पलट आसन भी माना जा रहा है। दरअसल बीमा भारती लोकसभा चुनाव से ठीक पहले जेडीयू छोड़ आरजेडी में शामिल हो गई थी और रुपौली विधानसभा सीट से इस्तीफा दे दिया था। अब नतीजे आते ही एनडीए और इंडिया की ओर से निर्दलीय शंकर सिंह को साथ लाने की कोशिश तेज हो गई है।
ठीक है, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट भी हमारे जदयू से ही जुड़े लोग थे।
मतलब उपचुनाव के नतीजे आते ही जोड़ तोड़ की सियासत तेज है तो गिनती पर सवाल उठने भी शुरू हो गए हैं। नतीजों पर सवाल का गुबार मध्य प्रदेश में Congress के कैंप से उठा है। दरअसल मध्य प्रदेश में एक विधानसभा सीट अमरावाड़ा के लिए भी उपचुनाव हुआ था और इस सीट पर BJP जीत दर्ज करने में कामयाब रही, जबकि Congress को हार का सामना करना पड़ा।
प्रधानमंत्री श्रीमान Narendra Modi जी के नेतृत्व में जनता से कि जो प्रशासन का दुरुपयोग होता है, जो मुझे कहीं चैलेंज जैसा लगा था, वो नेचुरल स्वाभाविक है, वहाँ वोट हुआ है।
बड़ी बात यह है कि अमरवाड़ा सीट पिछले साल हुए विधानसभा चुनाव में Congress ने जीती थी। नतीजा जैसे ही उपचुनाव का रिजल्ट आया, Congress के प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी ने चुनाव में लूट का आरोप मढ़ दिया।
और मैं ये बोलते हुए कि वोट।
कार्यकर्ताओं के परिवर्तन था, प्रशासन का दुरुपयोग होता है, जो BJP ने एक चलन जैसा ला दिया है, वो नेचुरल है, स्वाभाविक है, वहाँ अद्भुत हुआ है। बहुत मेहनत कार्यकर्ताओं के परिवर्तन था पब्लिक में भी, उसके बावजूद भी अगर चुनाव BJP जीती है, इसका मतलब है चुनाव को लूटा गया है।
यशस्वी प्रधानमंत्री श्रीमान Narendra Modi जी के नेतृत्व में जब दो हज़ार सैंतालीस
इधर लोकसभा चुनाव में मध्य प्रदेश की शत प्रतिशत सीटें जीतने वाली BJP उपचुनाव में अमरपाड़ा सीट पर विजय से बेहद उत्साहित है।
दिशा में आगे बढ़ा है। ये विश्वास भाजपा का जनता के बीच का रिश्ता बताता है और खास करके जनता जो सरकार पे भरोसा कर रही है।
मैंने तो पहले ही कहा था कि भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीतेगी। भारतीय जनता पार्टी के प्रति ये विश्वास है, ये विश्वास की जीत हुई है।
मध्य प्रदेश में लोकसभा चुनाव के बाद उपचुनाव में भी BJP को जनता का साथ मिला। कमोबेश यही तस्वीर तमिलनाडु में नजर आई, जहां लोकसभा चुनाव में बड़ी जीत दर्ज करने वाली डीएमके ने उपचुनाव में भी विजय का शंखनाद किया। डीएमके ने पीएमके को हराकर विक्रवंडी सीट पर कब्जा बरकरार रखा है। ये सीट दो हज़ार इक्कीस के विधानसभा चुनाव में भी डीएमके के खाते में आई थी। ये सीट डीएमके विधायक एन पुगाजेंथी के निधन से खाली हुई थी। उपचुनाव में जीत दर्ज करने वाली हर एक पार्टी जीत को जनता के विश्वास से जोड़ रही है। इसकी एक वजह यह भी है कि इन नतीजों से किसी भी राज्य की सत्ता पर कोई असर नहीं होने वाला। लेकिन सात राज्यों की जिन तेरह सीटों पर उपचुनाव हुए, उन्हें एक साथ देखें तो नतीजे विपक्षी गठबंधन इंडिया का उत्साह बढ़ाने वाले हैं, जबकि एनडीए के लिए भविष्य में बदलती राजनीति का अलार्म बजा रहे हैं।
ABP news आपको रखे आगे।